नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, जो कहीं ना कहीं सभी पार्टी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और हर पार्टी इसको जीतने की पूरी कोशिश कर रही है। वैसे तो देखा जाए सीधे सीधे जो लड़ाई है मध्य प्रदेश में वो, अ, इन, अ, कांग्रेस और बीजेपी की लड़ाई देखी जा रही है, यानी कमलनाथ वर्सेस शिवराज की यहाँ पर लड़ाई देखी जा रही है। और इसी को लेकर shivraj singh chauhan ने एक बड़ा बयान अपना दिया है। वैसे देखा जाए तो इंडिया अलायंस यहाँ पर जो है भोपाल में एक बड़ी रैली करने वाली थी, लेकिन अभी उसके ऊपर कोई क्लियरेंस नहीं आया है। यहाँ पर केसी वेणुगोपाल कहते हैं कि मल्लिकार्जुन खड़गे और इंडिया गठबंधन के अन्य जो बड़े नेता हैं वो इस पर फैसला लेंगे और अक्टूबर में, अ, हो सकता है कि ये गठबंधन की महारैली हो और वो भोपाल में होती हुई नज़र आ सकती है। और लगातार इसके ऊपर जो भी अपडेट है वो हम आपको लगा दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पर shivraj singh chauhan ने एक बड़ी बात कही है इंडिया अलायंस को लेकर कि उनके पास कोई भी या तो बड़ा चेहरा नहीं है या फिर उनके गठबंधन को, अ, जो सुधार के रखे, उनके गठबंधन को जोड़ के रखे, कोई ऐसा नेतृत्व उनके पास नहीं है। उनका आरोप है कि यहाँ पर जो है गठबंधन में ही टूट चल रही है और आपस में एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं और एक दूसरे की टांग खींचने में लगे हुए हैं। सबसे पहले आपको, अ, वो बाइट सुनवाते हैं कि shivraj singh chauhan इस पूरे मुद्दे पर क्या कहते हुए नजर आए।
सर कमलनाथ आपके चेहरे को खोटा चेहरा बोल रहे हैं, तभी बोले दूसरे को हटाओ।
कह रहे हैं कि अठारह साल के मुख्यमंत्री के चेहरे पर भरोसा नहीं है।
<laughs> उनके, उनकी लीडरशिप में दम ही नहीं है कहीं। भारतीय जनता पार्टी जहाँ भी चुनाव होते हैं हम सब कार्यकर्ता काम में लगते हैं। मैं भी उत्तर प्रदेश भी गया, गुजरात भी गया, जहाँ जहाँ चुनाव हुए हम लोग गए। तो ये भारतीय जनता पार्टी की परंपरा, इनके तो नेताओं में ये का नहीं है। ये बाहर से क्या बुलाएँगे, घर वाले ही लड़ रहे हैं आपस में। लट्ठम लट्ठम मचा हुआ है कांग्रेस में, कौन का फोटो लगे कौन का ना लगे। और इस चक्कर में घर वाले ही प्रचार नहीं कर रहे तो बाहर वाले क्या बुलाएँगे। ये भारतीय जनता पार्टी है जो एकजुट है और पूरे देश के हमारे प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, हमारे गृह मंत्री जी अमित शाह जी आ रहे हैं, प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आ रहे हैं और सारे देश के क्यों नेता हमारे आ रहे हैं, क्योंकि हम एकजुट है और एक बड़े लक्ष्य के लिए काम कर रहे हैं।
तो सुना आपने, shivraj singh chauhan का कहना है कि इंडिया अलायंस के पास ना तो चेहरा है ना ही नेतृत्व है और चुनाव में उल्टे मुंह की जो है ये पूरा इंडिया अलायंस खाने वाला है, जिसमें 24 से 26 दल मौजूद हैं और सीधा-सीधा उनकी लड़ाई बीजेपी के खिलाफ होनी है, चाहे वो राज्यों के चुनाव हो चाहे वो लोकसभा के चुनाव हो। तो देखना होगा कि कितनी बात जो है shivraj singh chauhan की यहाँ पे सत्य होती है और एमपी में इस बार जनता किसको चुनकर लाती है। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।